नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं prime tv और मैं कीर्ति लेकर हाजिर हूं बड़ी चर्चा। भारत में Petrol-Diesel के बढ़ते दामों में इस वक्त आग लगी हुई है। लगातार इनके दाम आसमान छूते हुए दिखाई दे रहे हैं। ईंधन की कीमतें अब एक दिन छोड़कर बढ़ रही हैं। कल दाम बढ़े थे, आज फिर से कीमतें शांत हैं। मुंबई वालों को अब 1 लीटर पेट्रोल के लिए करीब 100 रुपए खर्च करने होंगे। कच्चे तेल भी अब अंतर्राष्ट्रीय बाजार में $70 प्रति बैरल के करीब पहुंच चुका है। इसलिए आने वाले दिनों में भी राहत की उम्मीद कम है।
कीमतों में लगी आग।
पेट्रोल और डीजल की कीमतों में आग लगी हुई।
टैक्स लगने से दोगुनी हो जाती है। मई में 14 बार बढ़ चुकी है कीमतें। मई में 14 बार बढ़ चुकी है कीमतें। मई में 14 बार बढ़ चुकी है कीमतें। मई में 14 बार बढ़ चुकी है कीमतें।
राजधानी लखनऊ में इस समय हम मौजूद हैं नाका पेट्रोल टंकी पे। आपको बता दें कि पेट्रोल की महंगाई से लोगों का बुरा हाल है। जी, इस समय आप देख सकते हैं कि पेट्रोल टंकी पे किस तरीके से सन्नाटा मचा हुआ, क्योंकि इतनी बढ़ती महंगाई से लोगों को जो है बड़ी दिक्कतें पैदा हो रही हैं और पेट्रोल की महंगाई से और लॉकडाउन की मार से जो है लोगों का बुरा हाल है, क्योंकि पैसे की बचत नहीं हो पा रही है और उस ऊपर से उस पर तेल की महंगाई। बात करें, आपको बता दें कि डीजल और पेट्रोल का रेट जो है वो इस समय 91.23 पैसा पेट्रोल का रेट है और 74 रुपये 23 पैसा जो है वो डीजल का रेट है। और वहीं बात करें खाने के तेल की, कच्चे खाने के तेल की बात करें तो 180 रुपये लीटर है, जो गरीबों के लिए बड़ी दिक्कत की बात है, क्योंकि जब 180 रुपये लीटर कड़वे तेल की बात करें, वो तेल की इतनी महंगाई है कि लोगों की जो है पॉकेट मनी में बड़ा जो है वो घाटा नजर आ रहा है।
सरकार को क्या करना है, सरकार को पेट्रोल के दाम घटाने चाहिए।
लोगों के लिए क्या दिक्कतें पैदा हो रही हैं?
अरे सारे सामान महंगे होते जा रहे हैं, सारी व्यवस्थाएं चौपट हुई जा रही हैं।
और क्या चाहिए?
तो ये जो पेट्रोल और डीजल के रेट हैं, इससे आपका क्या मतलब, पहले जो पेट्रोल डला के आप जितना चलते थे, अब क्या लगता है कि उस तरीके से पेट्रोल का रेट बढ़ रहा है, बड़ी दिक्कतें लोगों को पैदा हो रही कि नहीं?
काफ़ी दिक्कतें हो गई हैं, सारी व्यवस्थाएं चौपट हो गई हैं।
चौपट हो गई, तो क्या कहना चाहेंगे सरकार?
अर्थव्यवस्था के हिसाब से जीडीपी इनकी बहुत डाउन होती चली जा रही है, इसके विषय में उनको सोचना चाहिए।
सरकार को इसको नियंत्रण लाना चाहिए, किसी भी तरह टैक्स को उसको कम करना चाहिए। ऐसा थोड़ी ना कि गवर्नमेंट उसको जो है इतना ज़्यादा एक्साइज और इतनी सारी जो है कस्टम ड्यूटी और सारी चीज़ें लगा कर हर पब्लिक को पैनिक करना। लोग ऐसे ही परेशान है कोविड की वजह से, बिजनेस नहीं कर पा रहे, सारी चीज़ें को परेशानी चली रही है। उसके बावजूद गवर्नमेंट जो है इतना पैसा बढ़ाती जा रही है डीजल पेट्रोल पे, इससे हर एक चीज़ महंगी होगी। क्योंकि ट्रांसपोर्ट
कहीं ना कहीं कच्चे तेल की भी जो कीमत है वो 180 रुपए लीटर होगी, इससे गरीबों के लिए बड़ी दिक्कत है, उसके लिए क्या कहना है आपको?
गरीबों के लिए सर तो हर तरफ से गरीब मारा जा रहा है, क्योंकि मध्यम वर्ग हो या गरीब वर्ग हो, वो सबसे ज़्यादा पीस इसलिए रहे हैं कि उनको तो हर अपने सारे खर्चे उनके चल ही रहे हैं, लेकिन गवर्नमेंट की तरफ से कोई रियायत कहीं से कुछ नहीं है।
पेट्रोल और डीजल के रेट बढ़ने के कारण लोगों के अंदर बड़ी दिक्कतें जो हैं वो नज़र आ रही हैं। हम इस समय मौजूद हैं राजधानी लखनऊ के नाका पेट्रोल टंकी पे, जहां पे आपको बता दें कि डीजल और पेट्रोल की महंगाई से लोगों की दिक्कतें जो हैं वो बढ़ती नज़र आ रही हैं। एक तरफ लॉकडाउन का मार उन पे पड़ा है क्योंकि कहीं से इनकम नहीं आ रही, दूसरी तरफ सरकार की इस महंगाई से लोग बड़े परेशान हैं। अब डीजल पेट्रोल का रेट कब तक कम करती है सरकार और कब तक लोगों को राहत मिलती है, ये देखने वाली बात होगी। राजधानी लखनऊ से Shamshad Alam, prime TV news.
Petrol और डीजल के दामों में एक्साइज ड्यूटी, डीलर कमीशन और अन्य चीजें जोड़ने के बाद इसका दाम लगभग दोगुना हो जाता है। फिलहाल पेट्रोल पर केंद्र सरकार कुल 32.90 रुपए और डीजल पर 31.80 रुपए प्रति लीटर एक्साइज ड्यूटी के तौर पर वसूल रही है। राज्य भी वैट और सेस वसूल रहे हैं। अगर केंद्र सरकार की एक्साइज ड्यूटी और राज्य सरकारों का वैट हटा दे तो डीजल और पेट्रोल का रेट लगभग 27 रुपए लीटर रहता है। लेकिन चाहे केंद्र हो या राज्य सरकार, दोनों किसी भी कीमत पर टैक्स नहीं हटाना चाहती, क्योंकि राजस्व का एक बड़ा हिस्सा यहीं से आता है। तो आज का बड़ा सवाल यही है कि लॉकडाउन लगा हुआ है, लेकिन फिर भी उसके बावजूद भी लोग बाहर निकल रहे हैं, गाड़ियां चलाई जा रही हैं, पेट्रोल का उपयोग हो रहा है, लेकिन उसके बाद जो लगातार जो कीमतें हैं वो बढ़ती जा रही हैं। लेकिन जब चुनाव था उस 65 दिनों के दौरान एक पैसा भी पेट्रोल के दामों में बढ़ोतरी नहीं दर्ज की गई, तो क्यों ये चुनाव के दौरान जो कीमतें हैं वो ठहर जाती है, उसके बाद फिर से बढ़ना चालू हो जाती है। आज इसी पर चर्चा करेंगे। बढ़ोतरी दर्ज की जा रही है, इसको लेकर आम जनता भी परेशान है जिस तरह से महंगाई बढ़ रही है। वहीं इस चर्चा को आगे बढ़ाते हुए इस वक्त एक बार फिर अर्थशास्त्री हमारे साथ ओपी तिवारी और भाजपा नेता केसी जैन जुड़ चुके हैं। केसी जैन जी, मैं सबसे पहले आप पर आना चाहूंगी और मैं आपसे पूछना चाहूंगी, आपको क्या लगता है, लगातार आपने ये नारा दिया है कि बहुत हुई महंगाई की मार, अब की बार इनकी सरकार, अब क्या हुआ है? क्यों पेट्रोल और डीजल की कीमतों पर कोई रोक नहीं है, लगातार बढ़ती जा रही है निरंतर?
देखिए, पहली बात तो ये है कि जो पेट्रोल और डीजल के दाम हैं, ये अंतर्राष्ट्रीय जब कीमतें कच्चे तेल की बढ़ती हैं, क्रूड ऑयल की जब जब कीमतें बढ़ती हैं तब इसमें कुछ परिवर्तन होता है। और अभी जो परिवर्तन हुआ है 25 पैसे 30 पैसे की वृद्धि हुई है, कोई बहुत बड़ी वृद्धि Petrol-Diesel के रेट में नहीं। दूसरी बात यह है कि जो एक्साइज ड्यूटी है, आप देखिए दिल्ली में 40% एक्साइज ड्यूटी है, लगभग 36-37 रुपए है। दिल्ली सरकार टैक्स के रूप में अतिरिक्त ले रही है। तो ऐसे में जिन जिन प्रदेशों की जो सरकारें हैं, अगर अपने वहां पे एक्साइज ड्यूटी कम करने का काम करें तो इन Petrol-Diesel के दामों में काफी गिरावट आ सकती
लेकिन सबसे पहले जिम्मेदारी तो केंद्र सरकार की बनती है ना, एक्साइज ड्यूटी को कम करने की राज्य सरकारों की है, लेकिन आप भी देख रहे हैं जी
है। नहीं, देखिए, एक्साइज ड्यूटी तय करने का काम, देखिए प्रदेश सरकारों को भी टैक्स चाहिए और सरकार चलाने के लिए पैसा कहाँ से आएगा। तो ऐसे में लेकिन जब Petrol-Diesel के मूल्य की वृद्धि की बात जो विपक्षी दल उठा रहे हैं, उनकी जहाँ पे सरकारें हैं, चाहे पंजाब हो, दिल्ली हो या राजस्थान हो या छत्तीसगढ़ हो, तो यहाँ पे Petrol-Diesel के दामों को लेकर के हो हल्ला कर रहे हैं। तो ऐसे में अपने वहाँ एक्साइज ड्यूटी कम कर देंगे तो काफी फर्क पड़ जाएगा। अरे खत्म कर देंगे तब तो Petrol-Diesel के दाम 60 रुपए में आ जाएंगे, 65 रुपए में आ जाएंगे।
शेयरेबल ड्यूटी भी घटा दी गई है केंद्र सरकार द्वारा।
लेकिन खत्म नहीं करें, कम से कम कुछ कम करके राहत दे सकते हैं।
अब तो खाली मात्र जो भी टैक्स पर, जो भी पेट्रोल और डीजल के टैक्स पर जो भी पैसा बचता है उसका 10% राज्यों को दिया जाता है, उनमें बांटा जाता है।
बिल्कुल, देखिए एक्साइज ड्यूटी जो है वो अलग है और जो सेंट्रलाइज ड्यूटी है उसका पैसा तो प्रदेश सरकारों को वापस भेजा जाता है, लेकिन जो एक्साइज ड्यूटी स्टेट की है वो स्टेट के पास में रहती है। दूसरी बात यह है कि देखिए Petrol-Diesel के जो स्वतंत्रता है कि उनको दामों को नियंत्रित करने की जो शक्तियां हैं वो स्वतंत्र रूप से करने का काम किसने किया? पिछली कांग्रेस सरकार ने किया। उसके बाद में भी पिछले अगर 6 सालों तक माननीय मोदी जी की केंद्र की सरकार Petrol-Diesel के दामों में वृद्धि नहीं होने देती है तो इसको एक बड़ी सफलता कहेंगे। लेकिन क्रूड ऑयल में जिस प्रकार से लगातार वृद्धि हो रही है, उसके कारण से पिछले एक साल में कुछ दामों में वृद्धि जरूर हुई है, लेकिन इस पे भी केंद्र सरकार
जब कम थी तब भी कम नहीं किया गया था। जब क्रूड ऑयल कच्चे तेल में जब कीमतें कम थी तब भी पेट्रोल और डीजल के दाम आसमान ही छू रहे थे किसी जैन जी, तब भी कोई आम जनता को कोई भी इसमें सहूलियत नहीं दी गई थी।
नहीं। आप अगर देखेंगी तो एक साल पहले आप रेट देख लीजिए, एक साल पहले किस प्रकार से नियंत्रण में रखे गए, 80 रुपए के आसपास Petrol-Diesel के दाम रहे, जो कि सरकार बनने के टाइम पे थे, लगभग जब सरकार बनी थी उस समय पे जो रेट थी। बल्कि सरकार बनने के बाद में जब 7 साल पहले भारतीय जनता पार्टी की केंद्र में सरकार आई 2014 में, और उसके बाद से रेट कम हुए, लगातार कम हुए, और कम होने के बाद में लगभग वही रेट अप्रोक्सीमेटली रहे जो कि 7 साल पहले थे।
ठीक है,
और आप देखिए सब चीजों में महंगाई है, अलग बात है, लेकिन Petrol-Diesel के दामों को अगर पिछले 6 सालों तक सरकार ने नियंत्रण में रखा और इधर एक साल में अगर कुछ वृद्धि हुई है, इस पे भी केंद्र उस पर चिंतन करे कि किस प्रकार से कौन सी ड्यूटीज को कम करके Petrol-Diesel के दामों में राहत दी जा सकती है।
ये केंद्र कब से देख रही है?
इस पे सरकार चिंतन कर रही है और इस पे जल्दी ही राहत की खबर घोषित होगी।
ये बातें आप कब से बोल रहे हैं कि केंद्र देखेगी कि किस पर कम करना है, लेकिन हाल फिलहाल तक अभी कोई राहत नहीं दी गई है। ठीक है, ओपी तिवारी पर मैं आना चाहूंगी। ओपी तिवारी जी, आपको आवाज मिल रही है?
जी।
ओपी तिवारी जी, मैं आपसे जानना चाहूंगी, आपको क्या लगता है कि जिस तरह से लगातार पेट्रोल और डीजल की कीमतें बढ़ रही हैं, उसको लेकर आपका क्या मानना है?
देखिए, पहले तो मैं एपी तिवारी लिखता हूँ।
जी एपी तिवारी जी, माफ कीजिएगा।
एपी। जहां तक पेट्रोल और डीजल की कीमतों में महंगाई का सवाल है, हमें समझना पड़ेगा कि इसका अपना अर्थशास्त्र है, इसका राजनीतिक पक्ष नहीं है। जब पूरी दुनिया में तेल की कीमतें बढ़ती हैं, जिसको हम ग्लोबल prices कहते हैं, चाहे वो पेट्रोल या डीजल, तो स्वाभाविक रूप में उसका असर हमारी घरेलू अर्थव्यवस्था पर पड़ता है, अर्थात पेट्रोल और डीजल की कीमतें बढ़ती हैं। और जो कीमतों का निर्धारण है वो डे टू डे बेसिस पर होता है और यही नहीं बल्कि विभिन्न जिलों में इसमें वेरिएशन या अंतर देखा जा सकता है। एक खास बात यह है कि अगर हम फरवरी 2020 और जनवरी 2021 के बीच के कहेंगे डीजल इन्फ्लेशन को देखें, डीजल की कीमतों की बढ़ोतरी को देखें, तो जो थोक कीमतें डीजल की थी उनमें एक तरह से ऋणात्मक वृद्धि दर्ज हुई, अर्थात जो जिसको हम डिफ्लेशन कहते हैं, महंगाई दर ऋणात्मक रही जहां तक थोक कीमतों का सवाल है।
जी,
लेकिन इसी समय काल में, इसी कालखंड में जो खुदरा महंगाई दर होती है, जिसको हम सीपीआई कहते हैं, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स कहते हैं, उसमें वृद्धि हुई, लगातार वृद्धि हुई।
जी,
और स्थिति जो मौजूदा है उसमें अनुमान ये बता रहे हैं कि जो थोक महंगाई डीजल को लेकर है वो 33.82 की है और जो इसकी फुटकर कीमतें हैं, उसका इंडेक्स जिसको कहते हैं, सूचकांक कहते हैं, वो 23.50 का है। ये जो अंतर है खास तौर पर दोनों तरह की कीमतों में, थोक कीमतों में डीजल की और कहेंगे फुटकर कीमतों में, ये इस वजह से है कि थोक कीमतों में कर को शामिल नहीं किया जाता, जबकि फुटकर कीमतों में कर को शामिल करते हैं। तो जब अनुमान ये भी तो आमने सामने दिखा रहे हैं कि यदि 10% से डीजल की कीमतें बढ़ती हैं तो इसका असर ये होता है कि लगभग 0.2% से जो खुदरा कीमतें हैं वो बढ़ जाती हैं। तो इसमें तो कोई दो राय है ही नहीं कि यदि तेल की कीमतें बढ़ती हैं, पेट्रोलियम पदार्थों की कीमतें बढ़ती हैं, खासतौर पे डीजल और पेट्रोल को ही ले लें, तो इसके कैस्केडिंग इफेक्ट होते हैं, अर्थात एक सोपान तरीके से, एक चरणबद्ध तरीके से बड़ी व्यापक वृद्धि कीमतों की होती है। सामान्य कीमत स्तर भी बढ़ता है, इसलिए कि डीजल की कीमत बढ़ने से ढुलाई की कीमत बढ़ती है, यातायात महंगा हो जाता है और कुल मिलाकर ये कह सकते हैं कि ट्रांसपोर्ट और कम्युनिकेशन में जो वृद्धि होती है उसका असर अन्य जिंसों की कीमतों पर भी पड़ता है, अर्थात वो कीमतें बढ़ती हैं।
बिल्कुल हर चीजों पे इसका असर पड़ता है। थोक दर भी 10.5% महंगी हुई है एपी तिवारी जी।
तो जो मौजूदा दौर ये पिछले कई महीनों से ऐसा चल रहा है, कोरोना, जैसा आपने कहा कि कोरोना की जो दूसरी लहर है उसमें जनमानस दुष्प्रभावित हुआ है और उसकी कहेंगे जैसे बेरोजगारी दर बढ़ी है, अनुमान बता रहे हैं, आंकड़े बता रहे हैं, नौकरियां छिनी हैं।
जी
इसके अतिरिक्त कहेंगे सामान की आवाजाही बाधित हुई है, कीमतें बढ़ रही हैं और खास तौर पर अगर डीजल और पेट्रोल की कीमतें बढ़ रही हैं तो मेरा मानना है कि उसका असर, जैसा मैंने बताया, अनुमान बताते हैं कि उसका असर फुटकर कीमतों पर पड़ेगा और हमें इस बात के लिए तैयार रहना होगा। वो
बिल्कुल पड़ भी रहा है। और जिस तरह से 10.5% जो थोक महंगाई दर बढ़ी है उस पर भी कहीं ना कहीं ये देखने समझने की जरूरत है। उसके बाद जो रिफाइंड ऑयल्स है उस पर भी दाम लगातार बढ़ रहे हैं, चाहे आप दाल ले लीजिए या तमाम वो चीजों पर भी लगातार चीजें बढ़ रही हैं।
जी देखिए, जहां तक मेरा मानना है कि ये जो तेल का पदार्थ है, चाहे
हेलो जी, सवाल हमसे है।
नहीं केसी जैन जी, मैं आप पर आ रही हूँ।
वो पेट्रोल डीजल को ले लें, अगर दलहन तिलहन को ले लें, तो खास तौर पे दलहन और तिलहन के क्षेत्र में और पेट्रोलियम पदार्थों के क्षेत्र में आत्मनिर्भर बनना पड़ेगा भारत को। जैसे ये कह सकते हैं कि विकल्प क्या है, पेट्रोल और डीजल के विकल्प तलाशने होंगे। हमें बायो डीजल और हमें बायोगैस की बात करनी पड़ेगी। जो ईंधन है उसका विकल्प तलाशना पड़ेगा।
बिल्कुल बिल्कुल विकल्प तलाशने की,
यदि ऐसा नहीं हुआ तो भविष्य में भी अगर कीमतें बढ़ती हैं पूरी दुनिया में, ग्लोबल prices बढ़ती है पेट्रोलियम prices की, तो उसका असर भारत पर भी पड़ेगा, क्योंकि भारतीय अर्थव्यवस्था भूमंडलीकृत है, विश्व अर्थव्यवस्था से भारतीय अर्थव्यवस्था जुड़ी हुई है।
लेकिन एपी तिवारी जी, जब बाजार की बात करते हैं कि लगातार बाजारों के जरिए दाम बढ़ाए जा रहे हैं, कि बाजार से दाम बढ़ रहे हैं, लेकिन जब चुनाव आते हैं तब ये दाम नहीं बढ़ते हैं ना, तो ये भी तो जरूरी है, इस पर भी तो देखना जरूरी है कि जब कच्चे तेल की कीमतें शांत होती हैं, कम होती है, उसके बावजूद भी पेट्रोल के दाम।
तो नहीं, देखिए ये ऐसा नहीं कहा जा सकता, ऐसा नहीं कहा जा सकता, क्योंकि जैसा मैंने पहले भी रखा कि जो पेट्रोलियम पदार्थ हैं इनकी कीमतों में लगभग 50% करों का हिस्सा बैठता है। केंद्र सरकार इस पर उत्पादन शुल्क लगाती है, एक्साइज ड्यूटी लगाती है, राज्य सरकारें वैट लगाती हैं, और ये दोनों ऐसे स्रोत हैं जिनसे केंद्र और राज्य दोनों को कह सकते हैं महत्वपूर्ण रूप में कर राजस्व प्राप्त होता है। अब उस कर राजस्व का भी तो इस्तेमाल सरकारें, चाहे केंद्र सरकार हो या राज्य सरकारें हो, ये सवाल ये बात नहीं है कि कहाँ जहां इलेक्शन हो रहा है नहीं हो रहा है। सवाल इस बात का है कि जो भी कर राजस्व प्राप्त होता है उसका उपयोग जन कल्याणकारी योजनाओं के लिए ही सरकार करती है। लेकिन जो सीधा असर कीमतों पर पड़ता है, मेरा मानना है कि आम आदमी उससे दुष्प्रभावित होता है। लेकिन एक बड़ी महत्वपूर्ण बात है जिस पर विचार नहीं किया जाता है कि यदि पेट्रोल और डीजल खरीदने वालों के पास क्रय शक्ति है, यानी खरीदारी है, तभी वो खरीद रहे हैं। जहां तक उसके कैस्केडिंग इफेक्ट की जो बात मैंने रखी कि
या आप ये कह लीजिए कि मजबूरी भी है, क्योंकि चलानी तो गाड़ी है ही, पेट्रोल तो भरवाना ही पड़ेगा।
नहीं तो इस
अगर आपको बाहर निकलना है, अगर आपको अपनी नौकरी पर जाना है तो आपको पेट्रोल की जरूरत पड़ेगी ही पड़ेगी।
नहीं, मजबूरी नहीं है, वो एक आवश्यकता है जिसको कहेंगे। इसीलिए तो मैं रख रहा हूं इस बात को कि थोक कीमतें और प्रचून कीमतें, जो फुटकर कीमतें हैं, इनके अगर हम बिहेवियर को देखें तो फुटकर कीमतों के बढ़ने का क्रम कह सकते हैं जारी था, लेकिन अब तो, और उसके लिए टारगेटिंग करती है गवर्नमेंट कि 4% प्लस 2, 4 माइनस 2। तो सवाल इस बात का है कि जो महंगाई को दर को लेकर आरबीआई ने टारगेट फिक्स किए हैं, उससे कहीं ये बाहर तो नहीं जा रही है अभी महंगाई दर। ये कह सकते हैं कि अभी टॉलरेबल जोन में है, ये सहन करने की जोन में है। हाँ, ये जरूर है कि कोरोना ने जिस तरह अर्थव्यवस्था को अप्रत्याशित रूप में, मैं इस बात को रेखांकित करना चाहूंगा कि अनएक्सपेक्टेडली जिस तरह दुष्प्रभावित किया है, उसका दुष्प्रभाव तो आम जन पर भी पड़ रहा है।
ठीक है, ठीक है एपी जी,
इसलिए हमें इस बात को इस नजरिए से भी देखना पड़ेगा। और मैं समझता हूं कि यदि कीमतें थामनी हैं टिकाऊ आधार पर एक दीर्घकालीन परिप्रेक्ष्य में, तो मैंने पहले भी ये कहा कि दलहन, जैसे दलहन की कीमतें अगर बढ़ रही हैं, दालों की कीमतें या तिलहन की कीमतें बढ़ रही, चाहे एडिबल ऑयल्स हैं उनकी कीमतें बढ़ रही, तो इनके उत्पादन को या सप्लाई को घरेलू तौर पर बढ़ाने की हमें नई रणनीति लानी होगी।
कीमतों पर हमें रोक लगाने की इस वक्त जरूरत है, क्योंकि कहीं ना कहीं मध्यम वर्ग और गरीब लोगों को हम और ज्यादा कष्ट ना दे, उस पर भी जरूरत है। ठीक है, आप पर मैं आऊंगी एपी तिवारी जी दोबारा। केसी जैन जी, क्या लगता है 2014 के पहले तक आप लगातार ये नारा लगाते रहे हैं कि पेट्रोल और डीजल की कीमतें बहुत बढ़ी हुई हैं और महंगाई की मार बहुत हो गई, इस बार इनकी सरकार आएगी तो महंगाई की मार से राहत मिलेगी, लेकिन लगातार जैसा हम देख रहे हैं कहीं ना कहीं दाम जो है वो बढ़ते ही जा रहे हैं, उसमें कोई कमी दर्ज की ही नहीं जा रही है। जहां पे सबसे जरूरी है महामारी के समय में आपको राहत देनी चाहिए लोगों को, वहां महंगाई दर बढ़ रही है।
देखिए, पहली बात जो राहत देने की आपने बात कही है, अभी आप देखिए कि सरकार की तरफ से देश के 80 करोड़ लोगों को मुफ्त राशन देने का काम सरकार के द्वारा किया जा रहा है, जिसमें 5 किलो राशन मुफ्त में दिया जा रहा है। और साथ ही साथ पिछली बार आप देखिए जब लॉकडाउन हुआ, लॉकडाउन में पिछले 6 महीने तक लगातार 5 किलो राशन के साथ साथ प्रति यूनिट और साथ ही साथ 1 kg दाल भी सरकार के द्वारा निःशुल्क रूप से उपलब्ध कराई गई। तो रही बात महंगाई की, देखिए कभी कभी क्या होता है कि उत्पादन जब कम होता है तो कुछ चीजों के दाम बढ़ते हैं, लेकिन फिर भी सरकार बाहर से उन चीजों को आयात करके मूल्यों को नियंत्रित करने का लगातार प्रयास होता है।
केसी जैन जी, अब तो शतक भी लग गया पेट्रोल के दामों में।
और जो लोग भंडारण करते हैं, जो लोग
अभी भी सरकार यही कहती रहेगी कि हम राशन दे रहे हैं, राशन बांट रहे हैं। 101 के पार जा रहा है पेट्रोल के दाम। कुछ राहत देगी सरकार की नहीं देगी?
नहीं, देखिए हमने आपसे बताया कि जिस प्रकार से प्रदेश सरकारों की जो एक्साइज ड्यूटी है 35 रुपए, 40 रुपए, 27 रुपए, इस तरीके से हर एक प्रदेश सरकार अपने अपने वहां पे एक्साइज ड्यूटी ले रहा है। उत्तर प्रदेश में तो 27% एक्साइज ड्यूटी है, लेकिन आप देखिए दिल्ली में 40% एक्साइज ड्यूटी है, पंजाब में 40% एक्साइज ड्यूटी है। तो जो उनकी एक्साइज ड्यूटी अगर उसको कम कर दें, कुछ कम कर दें, 20%, 25%, 24% पे ले आवे, तो जनता को एक बड़ी राहत मिलेगी।
ठीक है, आप दिल्ली की बात कर रहे हैं, आप दूसरे राज्यों की बात कर लेंगे, आप उत्तर प्रदेश की बात करिए।
और अगर कल को रेट डाउन होते हैं अंतर्राष्ट्रीय कीमत से, तब वो एक्साइज ड्यूटी बढ़ा करके उन चीजों को पूरा कर सकते हैं।
आप उत्तर प्रदेश में किस कदर जो दाम है पेट्रोल के वो भी तो लगातार बढ़ रहे हैं, उस पर कंट्रोल कहीं से नहीं है। अगर आप बाकी तेलों की बात करें, सरसों के तेल 160 170 रुपए करीब पहुंच गया है, जो 70 रुपए का मिलता था।
देखिए, हमने आपसे बताया कि देखिए कुछ चीजों के रेट जो उत्पादन जब कम होता है तो कुछ चीजों के रेट पे फर्क पड़ता है, लेकिन उन चीजों को भी बाहर से सरकार आयात करके चीजों के जो मूल्य है उनको नियंत्रण करने का लगातार प्रयास रहता है। कुछ समय के लिए इन चीजों में परिवर्तन आए हैं, लेकिन जल्दी ही बाहर से जो उत्पादन है उसको आयात करके उन चीजों में राहत देने का काम सरकार के द्वारा किया जा रहा है।
लेकिन तब तक गरीब क्या खाए?
रही बात Petrol-Diesel के, देखिए पेट्रोल डीजल के दाम पिछले अगर 6 सालों तक नहीं बढ़े हैं, अगर एक साल में कुछ बढ़े हैं, और जो कांग्रेस अगर इस पे सवाल उठा रही है, इनके समय में तो 8 साल पहले पहुंच गए थे 90 रुपए दाम पेट्रोल के।
अगर सरसों के तेल इस कदर आसमान छुएंगे तो गरीब सरसों के तेल से भी हाथ धो दे। केसी जैन जी, केसी जैन जी, महंगाई दर वी शेप की बात करी थी, वी शेप रिकवरी की, वी शेप रिकवरी हम कहां देख रहे हैं? किस इस दौर में हम कहां देख पा रहे हैं? जब गरीब जो सरसों का तेल खाने तक के उसके अगर लाले पड़ जाएंगे तो वो क्या पकाएगा, क्या खाएगा?
क्या ये प्रश्न सवाल पूछते हैं तिवारी से?
नहीं, देखिए हमने आपसे बताया कि पहली बात तो राशन तो सरकार दे रही है मुफ्त में, 80 करोड़ लोगों को देश के राशन मुफ्त में सरकार दे रही है, और जो कंट्रोल के रेट है वो भी 2 रुपए 1 रुपए केजी के हैं।
140 करोड़ की आबादी है।
प्रतिदिन उन लोगों को भी राशन लगातार उपलब्ध किया जा रहा है। इस समय तो मुफ्त दिया जा रहा है 3 महीने के लिए, लेकिन जो राशन मिल रहा है वो भी 2 रुपए केजी 1 रुपए केजी मिल रहा है। सरकार खरीद करके 20 रुपए में सरकार खरीद करके 2 रुपए में दे रही है।
और 25 रुपए 30 रुपए में चावल खरीदती है, सरकार 2 रुपए में दे रही है, गेहूं 1 रुपए में दे रही है। तो ऐसे में सरकार राहत देने का काम तो लगातार जनता के लिए कर ही रही है, जो हमारी गरीब जनता उसके लिए। और अगर 80 करोड़ जनता के सरकार काम कर रही है तो ऐसा तो नहीं 140 से 140 करोड़ जनता है, सबके लिए अनाज वितरण की योजना रख दी जाएगी।
इस तरह से कर रही है 160 170 पहुंचा के, और गरीबों को अगर आप कुछ तिहाई हिस्से को अगर आप राशन दे रहे हैं, अगर आप कह रहे हैं इस तरह से, हालांकि हमें इस तरह का कोई दिखता तो नहीं है, लेकिन अगर राशन देने की आप बात कर ही रहे हैं तो आप 140 करोड़ की आबादी में कितने फीसदी लोगों को राशन दे रहे हैं?
80 करोड़ लोगों के लिए व्यवस्था की जा रही है। और हर कोई ऐसा भी नहीं है जो हमारे सरकारी एम्प्लाई हैं जिनकी एक एक डेढ़ डेढ़ दो दो लाख रुपए तनख्वाह है वो अनाज नहीं खरीद सकते, ऐसा नहीं है। वो गैस सिलेंडर नहीं खरीद सकते, ऐसा नहीं है। और जो सरकारें चलती भी हैं, सरकार जो व्यवस्था कर रही है वो टैक्स से ही कर रही है। तो ऐसे में अगर Petrol-Diesel के दाम कहीं पे कुछ वृद्धि हुई है, सरकार के पास टैक्स नहीं होगा, सरकार सारी व्यवस्थाएं कहाँ से करेगी?
कुछ वृद्धि।
अगर इस कोरोना काल में सरकार फ्री वैक्सीनेशन कर रही है, फ्री टेस्टिंग कर रही है, फ्री मेडिकल में भर्ती कर रही है, तो ये व्यवस्थाएं अगर सरकार लेकर के आ रही है, अगर 5 लाख करोड़ का सरकार बजट पेश करती है तो ये 5 लाख करोड़ रुपए कहाँ से आता है?
केसी जैन जी, लगातार पेट्रोल और डीजल के दाम बढ़ रहे हैं, शायद तक आप गाड़ी नहीं चलाते हैं या आप बाहर नहीं निकलते।
तो कहीं ना कहीं सरकार कुछ तो व्यवस्था करेगी।
देखिए, जब 2014 में सरकार आने की बात थी, सरकार पलटने की बात थी, तब तो ये बोला गया कि 70 रुपए जो पेट्रोल है वो भी महंगा है, उस पर भी आपने 35 रुपए पेट्रोल लाने की बात करी थी, 35 रुपए आ गई पेट्रोल की कीमतें,
नहीं तो आप ये देखिए, अगर पिछले 6 सालों तक, पिछले 6 साल देखिए, पिछली सरकार जब कांग्रेस की गवर्नमेंट थी, कांग्रेस की गवर्नमेंट 90 रुपए तक रेट पहुंच गए थे Petrol-Diesel के।
35 रुपए पेट्रोल लाने की बात करी थी।
आज से 8 साल पहले, अगर 8 साल पहले Petrol-Diesel के जो दाम थे, अगर आज वही दाम है, 8 साल की महंगाई स्तर क्या है, तो ऐसे में उस कंपेरिजन में करेंगे तब तो कोई महंगाई नहीं है। लेकिन फिर भी हम स्वीकार करते हैं कि कुछ महंगाई हुई है, क्योंकि क्रूड ऑयल के दाम अंतर्राष्ट्रीय कीमत में बढ़े हैं और इनको Petrol-Diesel को जो सरकार के नियंत्रण में इसके रेट होते थे, इसको मुक्त करने का काम किसने किया? स्वतंत्र नियामक आयोग इसके लिए किसने बनाया कि स्वतंत्र रूप से Petrol-Diesel के दाम तय कर सकते हैं?
केसी जैन जी, दिक्कत यही है, जब आप विपक्ष में होते हैं तो आपको वो कीमतें बढ़ी हुई लगती हैं, जब आप पक्ष में होते हैं तो वो कीमतें आपके लिए नियंत्रण में होती है।
ये तो कांग्रेस सरकार ने नियम बनाए
और आप लगातार यही कह रहे हैं कि 101 पहुंच गया पेट्रोल के दाम, वो भी कम है अब आपके लिए।
कि आप 7 साल में अगर 7-8 सालों का कंपेरिजन करें, जब 8 सालों का कंपेरिजन होगा तब तो नहीं लगेगा कि वृद्धि हुई, लेकिन जो वृद्धि हुई है उसको भी जल्दी नियंत्रण में ले आया जाएगा, क्योंकि उस पर भी केंद्र सरकार विचार कर रही है कि किस तरीके के टैक्सों में छूट दे करके हम इन Petrol-Diesel के दामों को कम कर सकते हैं।
35 रुपए बात की गई थी तो हम ये मान लें सिर्फ वो नारे थे सत्ता में आने के लिए कि 35 रुपए पेट्रोल में मिलेगा। ठीक है, आप ये लगातार कह रहे हैं, आप ये पिछली बार भी जब हमने इस पर डिबेट की थी तब भी आपने कहा था कि लगातार पेट्रोल और डीजल के दाम कम होंगे, हालांकि पेट्रोल और डीजल के दामों में कोई कमी दर्ज नहीं की गई। ठीक है, एपी तिवारी जी पर मैं आना चाहूंगी और उनसे पूछना चाहूंगी। एपी जी, आपको क्या लगता है, जिस तरह से पहले एक्साइज ड्यूटी जो शेयरेबल ड्यूटी थी राज्यों के साथ, उसमें भी कमी की गई है, यानी अब 90% केंद्र सरकार रखती है, 10% राज्य सरकारें रखती हैं जो पेट्रोल और डीजल की कमाई होती है। तो आपको क्या लगता है, जो वैट की बात की जाती है लगातार कि राज्यों से कम करने की बात की जाए, कम करने की बात की जाए, लेकिन सबसे बड़ी जो दायित्व बनता है वो तो केंद्र सरकार का बनता है। एपी तिवारी जी, आपको आवाज आ रही?
ठीक है केसी जैन जी, मैं आप पर आऊंगी और आपसे पूछना चाहूंगी कि अब तो जो लगातार जो एडिशनल ड्यूटी जो लगाई जाती थी, जिस तरह से हम लगातार शेयरेबल जो राज्यों के साथ होती थी, अब तो वो भी कम हो गई।
जी जी जी
अब तो 90% जो उसका रेट दाम है वो केंद्र सरकार रख रही है, सिर्फ 10% राज्यों में बढ़ता है।
नहीं, देखिए जो वैट है, वैट और एक्साइज ड्यूटी दो तरीके के चार्ज लगते हैं और जिसमें से एक चार्ज पूरा की पूरा प्रदेश सरकार के पास रहता है, दूसरा जो केंद्र के पास जाता है उसमें भी केंद्र सारे प्रदेशों को उसी पैसों को बाद में वितरण कर देती है जहां पे जिस प्रकार से आवश्यकता होती है। लेकिन इन टैक्सों को जो प्रदेश सरकार का टैक्स है उसको कम करके कम से कम जनता को राहत कुछ दी जा सकती है।
ठीक है केसी जैन जी, लेकिन इस वक्त पिछली बार तक ठीक है केसी जैन जी, पिछली बार इस समय तक
और जो केंद्र की ड्यूटी है, केंद्र का जो चार्जेस है उसको भी कम करने का केंद्र विचार कर रही है, क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय कीमतें जिस प्रकार से बढ़ी हैं, कुछ रेट बढ़े हैं Petrol-Diesel के, उसको नियंत्रण में लाने के लिए सरकार अपना टैक्स कम करके नियंत्रण में करने का विचार कर रही है।
केसी जैन जी पिछली बार इस समय तक 2,97,000 का राहत पैकेज की घोषणा की गई थी, तो इस वक्त भी कहीं ना कहीं जनता उस राहत पैकेज पर टकटकी लगाए बैठी हुई है। जिस तरह से एमएसएमई के कई सेक्टर्स इस वक्त या तो ताला उन पर जड़ने की नौबत आ गई है, या फिर वो पूरी तरह से बंद हो चुके हैं, या फिर वो घाटे में चल रहे हैं। तो कहीं ना कहीं राहत पैकेज की सबसे ज्यादा एमएसएमई के सेक्टर्स में जरूरत है और इतने वक्त से जो वित्त विभाग है हमारा वो शांत बैठा हुआ है, खामोश बैठा हुआ है, तो वो क्यों बैठा हुआ है? आपको नहीं लगता कि ये वक्त है अब राहत पैकेज की घोषणा करने की?
देखिए, समय समय पे राहत पैकेज की घोषणा केंद्र सरकार करती रही है। MSME जो प्रोजेक्ट हैं उनके लिए भी सरकार लंबे समय से लगातार राहत देने का काम करती रही और प्रोजेक्ट लगातार जो है पैसा भी उसको दिया गया है। लेकिन आप जिस पे चर्चा कर रही हैं कि Petrol-Diesel के दामों की वृद्धि के लिए, तो देखिए दामों की वृद्धि के लिए सिर्फ केंद्र सरकार जिम्मेदार नहीं है, हम बार बार उस चीज को आपको दोहरा रहे हैं। और अगर प्रदेश सरकारें चाहें तो कुछ राहत दे सकती हैं।
केसी जैन जी, लेकिन पेट्रोल डीजल से ही अगर आप जोड़ेंगे तो हर चीज उसमें आ जाती है। Petrol-Diesel वो एमएसएमई के सेक्टर्स में जो लोग काम कर रहे हैं वो भी डलवाते हैं, जो तमाम गरीब जनता है वो भी डलवाती है। तो कहीं ना कहीं हमें इस पे गौर करने की जरूरत है और इन दामों पर नियंत्रण लाने की जरूरत है।
बिल्कुल, देखिए आपका कहना गलत नहीं है, लेकिन क्या है कि जब अंतर्राष्ट्रीय कीमतें बढ़ती हैं तो Petrol-Diesel के दाम भी बढ़ते हैं। कुछ पैसे बढ़े, आज 24 पैसे 20 पैसे जो वृद्धि हुई है, लेकिन अगर 2, 4, 5 दिन का या महीने 2 महीने का भी मिला लिया जाए तो आप देखिए कि अगर सरकार ने लंबे समय तक उसको नियंत्रण में रखा, लेकिन जब क्रूड ऑयल के दाम अंतर्राष्ट्रीय कीमतें बढ़ रही हैं तो कुछ तो वृद्धि होना स्वाभाविक है। तो अगर टोटल भी मिला ले तो 2-3 रुपए की जो वृद्धि आई है उसको भी सरकार अपनी ड्यूटीज को, अपने टैक्सेस को कम करके नियंत्रण में लाने का सरकार प्रयास कर रही है। माननीय मंत्री सीतारमण जी ने और प्रधानमंत्री जी के बीच में भी वार्ता हुई है कि किस प्रकार से जनता को राहत दी जा सकती है और किस प्रकार से इन मूल्यों को नियंत्रण में लाया जा सकता है।
ठीक है, ठीक है, बहुत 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 शुक्रिया केसी जैन जी हमारे साथ जुड़ने के लिए, इस चर्चा में शामिल होने के लिए।
ये बात सही है कि जब हम चुनाव में गए थे, जिस समय कांग्रेस की सरकार थी, तो हमने ये दावा किया था कि हम Petrol-Diesel के दामों को नियंत्रण में रखेंगे।
ठीक है केसी जैन जी, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और इस चर्चा में शामिल होने के लिए। तो जिस तरह से लगातार दावे किए जा रहे हैं, हालांकि सरकार, सत्ता पक्ष के लोग यही कहेंगे कि ये महंगाई दर कुछ नहीं है और अभी राहत है लोगों को, लेकिन लगातार जिस तरह से पेट्रोल और डीजल के दाम बढ़ रहे हैं उससे लोग काफी परेशान हैं, लोगों की आमदनी पर असर पड़ रहा है और लगातार जब जेब में पैसे नहीं होंगे तो लोग इन्वेस्ट नहीं करेंगे और जो एक्साइज ड्यूटी ली जाती है, जो टैक्सेस लिए जाते हैं वो हम ही से लिया जाते हैं और फिर कहा जाता है कि हम राहत पैकेज दे रहे हैं तो वो भी उसी टैक्स का हमें दिया जाता है। तो एक तौर से हम ही से लेकर हम ही को वापस किया जा रहा है, लेकिन राहत पैकेज की इस समय सबसे ज्यादा जो दरकार है उसको लेकर भी कहीं ना कहीं वित्त विभाग हमारा शांत बैठा हुआ है, तो उस पर भी सरकार को जागने की जरूरत है। और जिस तरह से पिछली बार मई महीने में राहत पैकेज 2,97,000 करोड़ का दिया गया था, तो अब भी कुछ ना कुछ करने की जरूरत है ताकि जो लोग इस समय कमजोर वर्ग पर जिस तरह से कोरोना की मार पड़ रही है लगातार और जून महीने तक लॉकडाउन बढ़ाने की बात भी चल रही है, तो उसको लेकर भी कहीं ना कहीं अब वित्त विभाग को सामने आने की जरूरत है। फिलहाल के लिए बस इतना ही, हम फिर हाजिर होंगे देश और दुनिया की तमाम खास खबरों के साथ। आप कहीं मत जाइएगा, देखते रहिए prime tv.